अगर आप एक बाथरूम बनवाने जा रहे हैं और आप एक बाथरूम में वाल टाइल और फ्लोर टाइल लगाने जा रहे हैं और वो भी आप एक ब्रांडेट कजारिया की टाइल लगाने जा रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको detail बताऊंगा कि एक bathroom जिसका चोड़ाई 5 feet है, लंबाई 10 feet है और उसमें जो tile लग रही है आप देख रहे हैं ये पूरे 8 feet उचाई तक लग रही है तो इस bathroom में कजारिया की floor tile और wall tile कैसी लगाई गई है, कितने rate की लगाई है और इस 10 by 5 के bathroom में total आपका कितना यहाँ पे wall tile लएगा, कितना floor tile लएगा, कितना उसमें बालू लगने वाला है, कितना cement लगने वाला है, सब कुछ मैं detail में बताऊंगा, साथ में tile का quality भी बताऊंग कि कैसी tile आपको wall tile में लगानी है, कैसी आपकी floor tile में लगानी है, तो आप अगर एक बार ये video पूरा detail में देख लेंगे, तो आपका कितना भी area का bathroom हो, kitchen हो, या floor हो, आप इसी हिसाब से अपना tile का cost निकाल सकते हैं, तो video end तक देखिएगा, अब चलिए video को detail में शुरू करत हैं, यहाँ मैं अब आपको practically समझा देता हूँ, wall tile और floor tile एक bathroom में लगाना है, और tile कौन सा हम लगा रहा है, कजारिया tile, तो यह चीज आप ध्यान रखेगा, मैं यहाँ कजारिया tile के बारे हम बता रहा हूँ क्योंकि मेरे side पे कजारिया tile लगाई जा रही है, आप यहाँ प पे मेरा budget आएगा, उसमें आपका 500,000, 2000,000 का और फर्क आजाएगा, ठीक है, अब यह चीज मैं आपको यहाँ पे detail में दिखा रहता हूँ, एक मेरा यह bathroom है, इसका जो आप देख सकते हैं, लंबाई 10 feet का है, और चोडाई 5 feet की है, और इसकी जो bathroom की दिवार की जितनी हम tile हम यहाँ पे gate रखे हुए हैं, तो अब यहाँ पे मैं आपको एक करके दिखा देता हूँ, सबसे पहले कि wall tile, कि हमारा wall tile इसमें कितना लएगा, तो यहाँ जैसे आप देखिएगा, कि total area of wall tile, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कि 5 into 8, यानि कि हम एक यह side का, हम पहले area निका हो गया, फिर उसके बाद 10 feet into 8 feet, अब एक side यह, तो हमारा 10 और 8 feet उचाई था, तो 80 हो गया, और इस side भी same हो ही tile लग रही है, उतने ही उचाईगी, तो into 2 कर दिया, तो 160 feet हो गया, ठीक, उसके बाद आगे वाला जो यह area है, मैं क्या किया हूँ, पहले पूरा area ले लिया area minus कर देंगे, तो 40 feet में से, मतलब यह वाला area में से, अब धाई by 7 का जो area होगा, वो minus करेंगे, तो 22.5 हमारा यह निकल जाएगा, यह सामने वाला area, 22.5 feet, ठीक है, तो अब क्या करेंगे, कि 40 feet यह वाला, 80 feet यह, 80 feet यह, और 22.5 feet यह, सब जोड दिये, तो 22.5 feet हमारा square feet वाल टाइल लगना है, ठीक है, अब उसके बाद जो हम यहाँ पे टाइल ले रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहा है, मैं आपको टाइल दिखा रहा हूं, तो यह आप देख सकते हैं, 1 feet by 2 feet का यह टाइल है, यानि 300 mm by 6 mm का, आपको यहाँ पे सेरामिक वाल टाइल द यानि कि यहाँ पे एक पेटी में 5 टाइल हैं, ठीक है, तो 5 और एक टाइल का हमारा एरिया था 2 square feet, तो 5 into 2 आप कर दिजी, तो 10 square feet हमारा एक पेटी में यहाँ पे टाइल हो गया, यानि कि एक पेटी में 10 square feet आपको टाइल हो गया, तो अब हमारा टोटल जो एरिया लग रह आप देख रहा है 22 पेटी के लगभग यहां पे लाएगा लेकिन थोड़ा सा यहां पे टूट पुट होगी कटिंग होगी कहीं पर साइज नहीं आएगा तो फिर वहां दरवाजों के साइड में कुछ टाइल लगानी पड़ेगी तो दो पेटी आपको एक्स्ट्रा यहां प पेटी तो 24 इंटू 550 करेंगे तो 13,200 रुपय का हमारा यहां पे टाइल मिल गया उसके बाद फिर यहां पे आप क्या है कि आपको सिमेंट लएगा इसको वाल टाइल को लगाने के लिए आपको सिमेंट चाहिए तो फिर सिमेंट के लिए आप क्या करेंगे कि लगभग जो बहुत काम करते करते हमें अंदाजा हो गया है कि जो सिमेंट का इसमें लगभग जो लगाया जाता है वाल टाइल में वो करीबन एक बैग में 40 से 50 स्कॉर फिट आपका वाल टाइल लगती है तो उसी एवरेज के हिसाब से मैं यहां पे सिमेंट निकाल लिया हूं तो 20.5 हम हमारा एक बैग में लग रहा है तो उससे डिवाइड कर देंगे तब 5.56 यानि लगभग 6 बैग करीब हमारा यहां पे सिमेंट लग जाएगा 222.5 स्कॉर फिट के एरिये में ठीक है तो 6 अब जो सिमेंट अभी मुझे मिला है पीपीसी नॉर्मल जो सिमेंट यहां पी यू 223 हमारे स्कॉर फिट लगभग 222.5 आ रहा था तो उसको 223 में मान लिया तो 223 इंटू 14 रुपय हमारे लेबर रेट पड़ रहा है तो 3122 रुपय का हमारे यहां पे लेबर का खर्चा जाएगा अब क्या करेंगे हम इस पहले पूरे वाल टैल में जितना भी खर्चा है उ ठीक है तो 13200 रुपय हमारे यहां पे वाल टैल जो हमने खरीदा था ओ मिला था फिर उसके बाद 2220 रुपय का हमारे इसमें सिमेंट लग गया था उसके बाद यहां पे जो लेवर का है 3122 रुपय हमारे लेवर का लग गया था तो वाल टैल लगाना में 510 के बातरूम में 18 14,005-42 रुपया हमारे यहां अभी तक खर्चा हो गया है अब इसके बाद देख लेते हैं कि फ्लोर टाइल में कितना खर्चा होगा अब यहां देखिए वही बातरूम में 5 भाई 10 का थी यानि 50 स्क्वाइर फिट पहले हम एरिया निकाल लिए टोटल अब जो टाइल आप दे देखना है कि एक पेटी में आपको 10 पिश टाइल है तो एक टाइल का एरिया है हमारा 1 स्क्वाइर फिट तो 10 इंटू 1 कर देंगे तो यानि कि एक पेटी में कितना माल है 10 स्क्वाइर फिट माल है ठीक है अब यहां पे जो टोटल एरिया था मेरा 50 स्क्वाइर फिट था त इस पे आपको सिलीप होने का कोई चांस नहीं और देख रहा है काफी attractive और signing भी काफी अच्छी है तो यहां जो है 430 रुपे के यह टाइल है तो 5 बॉक्स मेरा लग रहा है तो 5 इंटू 430 कर देंगे तो 2150 रुपे का हमारा floor टाइल मिला है cement जो है लगभग जो 3 बैग इसमें cement लएगा क्योंकि हम एक छे के यहां पर मसाला बना रहा है mortar तो उसमें मसाले में थोड़ा सा cement mix होगा फिर उसके बाद उसी cement से हमें इस टाइल को लगाना ही भी है तो 3 बैग यहां cement लग जाएगा तो 3 बैग इंटू 370 रुपे का हमें cement मि बालू यहां पर river sand हमने यूज किया है ओ लग रहा है तो यहां 60 रुपिया cubic feet के हिसाब से हमें अभी के time में यहां बालू मिला है river sand मिला है तो 25 इंटू 60 कर दिया तो 15 रुपिया का हमारा यहां पर sand पड़ गया उसके बाद जो lever है लेवर यहां पर 14 रुपिया के हिसाब स लेवर ने लिया है तो 50 हमारा square feet यहां पर floor tile लग रहा था तो 50 इंटू 14 कर दिया तो 700 रुपिया हमारा floor tile में चला गया अब हम पहले क्या करेंगे कि यह जो total हमारा है इस total को हम पहले निकाल लेंगे कि floor tile में हमारा कितना खर्चा हुए तो 2150 रुपिय का आप देख सकते है कि यहां पर हमारा floor tile लगा था फिर उसके बाद cement हमारा 1110 रुपे का लगा फिर हमारा जो बालू है 1500 रुपे का लगा लेवर जो है हमारा 700 रुपे का लगा तो सब कुछ यहां जोडने के बाद यहां पर 5,460 रुपे में हमारा floor tile हो रहा है 5,10 के bathroom में उसके बाद हम क्या कर है 24,000 के लगबग यहां पर खर्च हो रहा है फिर थोड़ा वहत यहां पर एक केजी से डेड़ केजी हमारा वाइट सिमेंट लएगा लगबग 25 से 50 रुपे का यहां आप देख सकते हैं कि टोटल 24,000 रुपे आपका खर्चा होने वाला है एक 10 वाई 5 के बाथरूम में वाल ट सर्चा लगने वाला है सब पुष निकाल सकते हैं